हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझने वाले हैं class 7th की worksheet number 11, जो कि 27 Aug 2021 की worksheet है और आज का सब्जेक्ट है Mathematics. और आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है addition and subtraction of decimal numbers. तो इस वीडियो में हम ये समझेंगे कि Decimal Numbers को किस तरीके से ऐड करें एंड सब्ट्रैक्ट करें। तो चलिए पहले इस टेबल को स्टडी करते हैं। टेबल के सेंटर में हमें डेसिमल पॉइंट्स दिखा रखे हैं और इसके अगर हम लेफ्ट हैंड साइड में जाएं तो मेन नंबर्स जैसे कि फर्स्ट नंबर है, डेसिमल पॉइंट से लेफ्ट की साइड फर्स्ट नंबर है वंस, सेकेंड नंबर को हम बोलते हैं टेंस एंड थर्ड नंबर को हम बोलते हैं हंड्रेड्स। अगर डेसिमल पॉइंट के हम राइट हैंड साइड में जाएंगे तो जो फर्स्ट नंबर है उसके हम बोलेंगे टेंथ, सेकेंड को बोलेंगे हम हंड्रेड्स और थर्ड को हम बोलेंगे थाउजेंड्स। ठीक है, तो अब इस बेसिस पे हमें इस टेबल को कंप्लीट करना है। फर्स्ट तो इन्होंने पार्ट ऑलरेडी कर ही रखा है। डेसिमल यहाँ आएगा, डेसिमल के पहले फर्स्ट नंबर पे हम लिखेंगे 4, देन 3, देन 2। ठीक है, फिर डेसिमल साइड के अगर हम राइट हैंड साइड में जाएंगे तो 5, 5 एंड 8। अब सेकेंड वाली टेबल में हमें ये नंबर दे रखा है और यहाँ पे कुछ ब्लैंक्स दिए हुए हैं, हमें फिल करना है कि क्या नंबर्स आएंगे यहाँ पे। तो देखो, क्योंकि ये नंबर है डेसिमल पॉइंट के अगर हम लेफ्ट हैंड साइड जाएंगे तो पहले 2 है, देन 1 है। अब 1 के आगे कुछ नहीं है तो हम 0 लगा सकते हैं। ठीक है, सेम ऐसे अगर हम डेसिमल साइड के राइट हैंड साइड में जाएंगे तो पहले 6, then 2 and then 5। अगर हम थर्ड कॉलम में देखें तो यहाँ पे तो सारे नंबर इन्होंने फिल कर रखे हैं, हमें यहाँ पे नंबर लिखना है कि ये नंबर क्या है। तो ये नंबर है 525.169। आप ध्यान रखेंगे कि डेसिमल पॉइंट के राइट हैंड साइड के नंबर्स को हम 169 नहीं पढ़ेंगे, इसको अलग-अलग नंबर पढ़ते हैं, 1, 6 एंड 9। ठीक है, तो अब इसके बाद हम समझेंगे एडिशन ऑफ डेसिमल्स, यानी डेसिमल के नंबर्स को अगर हमें ऐड करना है तो किस तरीके से ऐड करेंगे, चलो देखते हैं। पहला नंबर हम यहाँ पे ऐसे ही लिख लेंगे 25.45। अगला नंबर लिखने के पहले हम पॉइंट देखेंगे, पॉइंट के जस्ट नीचे हम पॉइंट लगा देंगे। अब उसके बाद या तो हम लेफ्ट हैंड साइड की या राइट हैंड साइड की किसी भी एक नंबर को पहले लिख लेंगे। तो चलो हम पहले लिख लेते हैं लेफ्ट हैंड साइड के नंबर को। तो इसके पहले है 6, देन है 4। अब राइट हैंड साइड में पहले है 5, अगेन 5, और इस नंबर को हमें ऐड करना है। 5 प्लस 5 आएगा 10, देन 5 प्लस 4 प्लस 1 आ जाएगा 10, अब ये जो कैरी है ये जाएगा फाइव पे। अब क्योंकि ये दोनों नंबर्स कंप्लीट हो गए और इसके बाद पॉइंट है तो हमें नीचे भी पॉइंट लगाना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद six plus five plus one ये आ जाएगा ट्वेल्व और वन यहाँ पे चला जाएगा, then four plus two plus one यानी कि सेवन। तो इसका मतलब आंसर आ जाएगा हमारा seventy two point zero zero. तो ऐड करते वक्त हमें यही ध्यान रखना है कि देखो इस पॉइंट के बाद दो नंबर है, इस पॉइंट के बाद दो नंबर है, तो इस भी इस पॉइंट के बाद भी दो नंबर आने चाहिए, ठीक है। अब सेम ऐसे हम सीखते हैं कि सब्ट्रैक्ट कैसे करेंगे। तो यहाँ पे सब्ट्रैक्शन हमें करना है forty four point nine nine में से हमें इस नंबर को सब्ट्रैक्ट करना है। तो अगेन पॉइंट के नीचे पॉइंट लिखेंगे। अब इस बार हम पहले राइट हैंड साइड वाला नंबर लिखेंगे, तो सेवन फाइव और लेफ्ट हैंड साइड में फाइव वन। आप कहीं से भी शुरू कर सकते हैं, लेफ्ट या राइट से। अब इसे माइनस करना है। अब देखो नाइन में से फाइव माइनस करेंगे फोर, नाइन में से सेवन माइनस करेंगे टू। अब इसके बाद डेसिमल आ गया तो डेसिमल लगाएंगे, देन कैरी लेंगे, आ जाएगा फोर्टीन, फोर्टीन में से फाइव माइनस करेंगे नाइन और थ्री में से वन माइनस करेंगे टू, तो आंसर आ जाएगा twenty nine point one, twenty nine point two four. Actually ये डिफरेंस इसलिए आ रहा है क्योंकि यहाँ पे ज़ीरो लिखा हुआ था और हमने यहाँ पे नाइन लिख लिया है, ठीक है। पर कोई नहीं, मेथड सेम ही है, जिस तरीके से हमने माइनस किया है उस तरीके से ही कॉन्सेप्ट वही है, कॉन्सेप्ट हमें समझ में आना चाहिए। उसके बाद हमें जो क्वेश्चन नंबर वन दे रखा है वो है नंबर पिरामिड। तो यहाँ पे इस पिरामिड में कुछ ब्लैंक्स दे रखे हैं, हमें उनको फिल करना है। तो देखो 2.7 है, इसको दो पार्ट्स में स्प्लिट करना है। तो एक तो आ गया 0.8, दूसरा कितना आएगा, तो 2.7 में से अगर 0.8 माइनस कर देते हैं, अगेन पॉइंट के नीचे पॉइंट लिखेंगे। अब क्योंकि पॉइंट के right hand left hand side में कोई भी नंबर नहीं है तो ज़ीरो लगा सकते हैं और माइनस करेंगे, तो ये आ जाएगा सेवनटीन, सेवनटीन में से एट माइनस करेंगे आ जाएगा नाइन और यहाँ बचेगा वन, तो यानी इस वाले ब्लैंक में आ जाएगा वन पॉइंट नाइन, ठीक है। अगेन अगर हम देखना चाहें इस ब्लैंक में तो पॉइंट एट और टू पॉइंट सेवन को ऐड करेंगे, इस वाले ब्लैंक में आंसर आ जाएगा। कैसे करेंगे, तो टू पॉइंट सेवन लिखेंगे, पॉइंट के नीचे पॉइंट लिखेंगे और इसके राइट हैंड साइड में है एट और लेफ्ट हैंड साइड में है ज़ीरो। ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा ये फाइव पॉइंट, ये आ जाएगा थ्री, ठीक है। तो यानी कि इस वाले ब्लैंक में कौन सा नंबर आएगा, ये आएगा थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। अब इसके बाद हमें निकालना है इस वाले ब्लैंक में कितना आएगा, तो क्या करेंगे सेवन पॉइंट सिक्स में से इधर थ्री पॉइंट फाइव आया था, इसे माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा ब्लैंक में नंबर। देन ये जो ब्लैंक में नंबर आएगा उसमें से टू पॉइंट सेवन माइनस करेंगे तो इस ब्लैंक का नंबर आ जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद इस वाले ब्लैंक में जो नंबर है 2.7 और यहाँ 3.5 था, दोनों को ऐड करेंगे, जो नंबर आएगा उसको यहाँ लिखेंगे, फिर इन दोनों नंबर को ऐड करेंगे, जो आएगा उसको यहाँ पे लिखेंगे। अब ये मैं करके नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि सिंपल एडिशन है, बहुत छोटे छोटे से नंबर्स हैं, आप इनको आसानी से ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है ऐड 4.35 एंड 65.06। तो पहले तो हम 4.35 लिखेंगे, उसके बाद नेक्स्ट नंबर क्या है 65.06। तो अब हमें, हम कहीं पे भी कोई सा भी नंबर नहीं लिख सकते हैं, हमें इस पॉइंट के नीचे ही अगला पॉइंट लगाना पड़ेगा। अब उसके हम राइट हैंड साइड वाले नंबर लिख लेते हैं 0 एंड 6, और उसके लेफ्ट हैंड साइड वाले नंबर आ जाएंगे 5 एंड 6। अब इन्हें हम ऐड कर देंगे, 5 प्लस 6 11, 3 प्लस में 1 4, डेसिमल के नीचे आ जाएगा डेसिमल, और 4 प्लस में 5 आ जाएगा 9। अब 6 के ऊपर कुछ नहीं है तो हम 0 लगा सकते हैं, तो ये आ जाएगा 6। तो इस तरीके से फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा 69.41। तो यहाँ पे एडिशन बिल्कुल सिंपल है, बस हमें ये ध्यान रखना है कि डेसिमल के नंबर्स को लिखते समय डेसिमल के नीचे डेसिमल आएगा और उसके बाद और उसके पहले वाली जो नंबर्स हैं सेम हम उसी सीक्वेंस में लिख देंगे, ठीक है। नेक्स्ट है इन दोनों नंबर्स को ऐड करना है, तो पहले आ जाएगा 81.9 एंड सेकंड नंबर है पॉइंट के नीचे पॉइंट लिखेंगे, इसके लेफ्ट हैंड साइड में है 4 and 1 and right hand side में है 1 एंड 5। अब देखो 5 के ऊपर यहाँ पे कोई भी नंबर नहीं है तो हम 0 लगा सकते हैं और इनको ऐड कर देंगे। एडिशन तो सिंपल ही आप लोगों को बचपन से ही आती है, तो ये 9 प्लस में 1 आ जाएगा 10 और 10 से जो 1 बचेगा वो यहाँ जाएगा। अब देखो क्योंकि ये दोनों नंबर्स हमने ऐड कर लिए, अब डेसिमल आ गया तो डेसिमल के नीचे डेसिमल लगाएंगे, ठीक है। देन 4 प्लस 1 प्लस 1 आ जाएगा 6 एंड 8 प्लस में 1 आ जाएगा 9। तो क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर आ जाएगा 96.05। अब हम देखते हैं थर्ड क्वेश्चन, इसमें है 9 को ऐड करना है 3.459 से। अगर सिर्फ नंबर है जिसमें कोई डेसिमल नहीं है तो उस नंबर के तुरंत बाद हम डेसिमल लगा सकते हैं और उसके बाद हम जितनी चाहें उतनी ज़ीरोस लगा सकते हैं, ठीक है। तो सिंपल हम यहाँ पे लिखेंगे 9.000 और दूसरा नंबर है पॉइंट के नीचे पॉइंट लगाएंगे और इसके लेफ्ट हैंड साइड में है 3 एंड राइट हैंड साइड में है 4 5 9। अगर यहाँ पे कुछ नंबर और होते तो यहाँ पे हम कुछ ज़ीरोज़ और लगा देते। अब सिंपली इनको ऐड करेंगे, 9 5 4.9 प्लस में 3 आ जाएगा 12।
तो देखिए यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन है, Jyoti buy one K G apple at the rate of ninety point zero five rupees, one K G oranges at the rate of fifty five point four five rupees and five hundred grams of grapes at rupees sixty five point four five. Calculate the total amount of money spent by Jyoti. तो हमें यहाँ पे ये कैलकुलेट करना है कि ज्योति ने टोटल कितना अमाउंट स्पेंड किया है। तो देखो, पहले उसने खर्च किए 90.05, फिर उसने ऑरेंजेस लिए जो कि थे, अब पॉइंट के नीचे हम पॉइंट लिखेंगे और राइट हैंड साइड में है फोर फाइव और लेफ्ट हैंड साइड में है five and five. Again point के नीचे पॉइंट लिखेंगे, राइट हैंड साइड में अगेन है forty five and left hand side में है फाइव एंड सिक्स, सिक्सटी फाइव। अभी, आ, अभी हमें इन तीनों नंबर्स को ऐड कर देना है, five plus five plus five fifteen, five and one, then four plus four plus one आ जाएगा नाइन। अब क्योंकि डेसिमल आ गया तो हम डेसिमल लगा देंगे, देन इन तीनों नंबर को ऐड करेंगे टेन, देन सिक्स प्लस में फाइव इलेवन प्लस में नाइन ट्वेंटी प्लस में वन ट्वेंटी वन। तो इसका मतलब ज्योति ने यहाँ पे टोटल स्पेंड किए हैं अमाउंट two hundred and ten point nine five rupees. ठीक है, अब हम देखते हैं हमारा फिफ्थ क्वेश्चन। इसमें कहा हुआ है subtract seven point eight two from thirteen point eight four. तो पहले जिस नंबर से हमें सब्ट्रैक्ट करना है उसको ऊपर लिखेंगे, देन पॉइंट के नीचे पॉइंट और इसके राइट हैंड साइड में है eight and two and left hand side में है सेवन। फोर में से टू माइनस करेंगे टू, एट में से एट माइनस करेंगे ज़ीरो, पॉइंट के नीचे लगाएंगे पॉइंट एंड थर्टीन में से सेवन माइनस करेंगे बचेगा सिक्स। तो फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा सिक्स पॉइंट ज़ीरो टू। इसके बाद अब हम देखते हैं next question, subtract six point one five from nine point eight. तो पहले हम नाइन पॉइंट एट लिखेंगे, अगेन पॉइंट के नीचे पॉइंट लगाएंगे और इसके राइट हैंड साइड में है one and five and left hand side में है सिक्स। अब फाइव के ऊपर क्योंकि कुछ नहीं है तो हम ज़ीरो लगा देंगे और अब माइनस करेंगे, कैरी लेंगे तो यहाँ पे टेन में से फाइव माइनस करेंगे फाइव और सेवन में से वन माइनस करेंगे तो आ जाएगा सिक्स, पॉइंट के नीचे पॉइंट और नाइन में से सिक्स माइनस करेंगे तो आ जाएगा थ्री। तो सिक्स क्वेश्चन का आंसर आ गया थ्री पॉइंट सिक्स फाइव। नेक्स्ट है seventh question, subtract three point three two three from seven. Again seven को हम सेवन पॉइंट ज़ीरो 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 लिख सकते हैं और इसमें से हमें माइनस करना है, पॉइंट के नीचे पॉइंट थ्री टू थ्री और लेफ्ट हैंड साइड में है थ्री, माइनस करना है तो यहाँ से हम कैरी फॉरवर्ड करेंगे, टेन में से थ्री माइनस करेंगे सेवन, नाइन में से टू माइनस करेंगे सेवन, नाइन में से थ्री माइनस करेंगे सिक्स, और सेवन में से थ्री माइनस करेंगे तो आ जाएगा फोर, सॉरी सेवन नहीं, ये बचा सिक्स, तो सिक्स में से थ्री माइनस करेंगे आ जाएगा ये थ्री, तो थ्री पॉइंट सिक्स सेवन सेवन ये आ जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का answer. Now next is question number eight, how much twenty six kilometre is less than fifty six point eight kilometre. तो यहाँ पे हम पहले फिफ्टी सिक्स पॉइंट एट लिखेंगे, इसमें से हमें ट्वेंटी सिक्स माइनस करना है तो यानी पॉइंट के नीचे पॉइंट आना चाहिए, और ट्वेंटी सिक्स पॉइंट ज़ीरो इस नंबर को हम ऐसे लिख सकते हैं, तो इसके पहले लिखेंगे ट्वेंटी सिक्स और इसके बाद में लिखेंगे ज़ीरो और माइनस कर देंगे। Eight minus zero eight, then point six minus six zero, five minus two three, तो इसका आंसर आ जाएगा थर्टी पॉइंट एट। तो ये थी हमारी आज की मैथ्स की worksheet. आई होप ये worksheet आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, शेयर, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.